आप इसको इसली घर पर भी बना सकते हैं आज के बाद क्योंकि आज मैं आपको एक तम परफेक्ट रेस्पी बताने वाला हूँ तो चलिए रेस्पी शुरू करते हैं सबसे पहले आपने चाशनी बनानी है तो एक कप आपने बर के चीनी का लेना है और साथ में आपने इसमें पानी एड़ करना है पानी के तना डालना है एक कप से थोड़ा सा कम आप इसमें पानी एड़ कीशे गैस की फ्लेम आपने को पकने देना है और साथ में देखे थोड़ासा इलाईची पॉडर एड कर सकते हैं शह् warehouse का दिación को HOLT so और चाषनी को आपने देखिए हाथों के अपर इस तरह से मशल ना है और इसकेफ़ इस तरह से आप तार को चेक करेशेis तो इस तरह की तार बननी चेक चाषनी के अंतर यह हमार जो चाषनी प्सक्र hackते ऊच्छा इब लिए और यहाँ वार्ट क्या पर स्था डेशी गी आप देशी गी की जगा बनस्पती गी का यूज़ कर सकते हैं घेपर बनाने के लिए बड़ा सा बाउल लेना है और उसके अंदर आपने पहले गी एड़ कर देना है और गी को आपने ना मैल्ट करके डालना है यहाँ पे इसके साथ में 4-5 क्यूब आपने वर्फ के लेने है और व मैदा भी आइड करेंगे तो जैसे आप इसमें मैदा आइड करेंगे तो आपके हाथों में जो गी जिपकों को आप वो सारे का सारा चूट चाएगा कि देखिए थोड़ा-थोड़ा करके आपने मैदा आइड करना है पूरे प्रोसेस को फॉलो कीशिए का आपके गेवर ए पानी डालेंगे जो हमने इसमें गी आइड किया ना वो मैदे के साथ अच्छी तरह से मिक्स हो जाएगा अगर आप नॉर्मल या गुनगुना पानी डालेंगे उससे क्यों होगा गी मैल्ट हो जाएगा और आपका जो बैटर है वो अच्छा नी बनेगा आपके देखिए थो पानी डालने के जुरूर्ट पड़ेगी फिर आपने इसमें थोड़ा सा पानी आइड करना है कि देखिए अच्छी तरह से पहले मैंदे को मैंने मिक्स कर लिया है फिर जैसे आपका मिक्सर एक्टम ड्राइस हो जाएगा फिर आप इसमें पानी आइड कीशिए तो पानी भ बनेंगे और बैटर गैसा बनाने आपने इसका इसका जो बैटर है वो पतला बनाना है ज्यादा थीक बैटर नहीं बनाने आपने और जो गोल है आपने ठंडे पानी से ही बना की त्यार करने उससे आपके घेवर में अच्छा करंच तो आएगा अच्छी जानिया भी देखिए गोल हमारा त्यार हो चुका है इसके बद आपने एक बरतन में पानी रखना है बर्वला पानी और इसके बीच में आपने ये बैटर रखते हैं इसको न आपने ठंडा रखना है अभी मैं आपको इसकी परफेक्ट कंसीडेंसी दिखायता हूँ आपने इसको कितना प गेबर बनाना शुरू करते हैं अब हलवाई लोग तो संचे में बनाते हैं बट मैं आपको पैन में बना के दिखा रहा हूँ और पैन में ऑईल आपने आदा ही बरना है क्योंकि जैसे हम इसमें बैटर डालते हैं ऑईल एक दम बाहर को आता है और तेल आपने अच्छा खा करके डालते हैं तेल गर्म रहेगा बहुत ही जल्दी आपका डेट से दो मिंट में गेबर जो अपनके त्यार हो जाएगा एक पीस बनाने के लिए आपको इसमें कम से कम आच से दस लेटर डालने पड़ेगी बैटर की भरवर के और थोड़ी थोड़ी देर में आपने इसी साइड को हलका सा काट दीजे क्योंकि चिपक जाती है जैसे आप इसको काटेंगे ना यह जो घेबर का पीस है यह ओईल के निचे चला जाएगा और अच्छी तरह से यह पक जाएगा उपर से पक जाएगा निचे से बैसे ही पक जाता है बहुत ही चल दी तो इस तरह से उसको अच्छी तरह से निकलने देना है इसका जो ओल है वो अच्छे से निकल जाता है बिल्कुल भी ओल ने रहता इसके अंदर आप इसके बतम इसकी रवड़ी बना की त्यार करेंगे आदा लीटर आपने दूद लेना है यहाँ पर मैं फुल क्रीम दूद का यूज कर र देनी है और जब तब बॉयल ने आता है तब तक आपने बीशी बीश में बल्टाज चलाते रहना है तकि दूद जो गड़ाई के निच्छे नचिप के आपने इसके साथ इसमें चीनी भी आइड कर देनी है तो तीन चमच मैंने बरकेस में चीनी के डाल दी है और चीनी को को भी अच्छी तरस से mix कर लेते हैं दूद के साथ में तो रब़डि को अगर आपने जल्दी बनाना हो तो आप इसके अंदर मार्कट में खोया मिल जाता है पो डाल सकते है ठोड़ा सा अगर आपका खोया ना हो आप इसमें तो फोड़ा सा milk powder डाल सकते हैं तो यहाँत मैन अच्छे से पहले मिक्स करें